धर्ती धोरारी, मीठे गीतारी, रण वीरारी, सूर वीरारी, अठे खून सस्तो है, पणपाणी महगों शीष कट्या धर्ल रहा, आश्चान है राजस्थानरी, सगली दुनिया बोल रही, आधर्ती है बलिदानरी, अमर सिंग राणा प्रताप वीर दुर्ग दास सरीख है वीरारी, आधर्ती है भगती में तपियोडी मीरारी इडान देनी आपनी, मा हालर ये होलराई, पूत सिखावे पालने, मरण बढ़ाई माई इदम राश्थ्राय स्वाहा, इदम नामम, जब जब भरत खंड की इस महान संस्कृती पर संकट के बादन मन राए या फिर इसकी अच्छोंता पर कोई भी आँख उठी कलमकारों ने अपनी कलम की धार से चेतना की अलग जगाई है समय समय पर कलमकारों ने अपने डायत को बोध को दर्शाया है आज के परिवेश में जहां पास्चा की संस्कृती की आगोज में भारती संस्कृती का सूरी कहीं डूबता नजरा रहा है बहुतिक ताके इस युग में विलासिता अपने पाउं पसार रही है तो कलमकारों के कलम फिर चली और इसी कड़ी में मेवार की धरा के माभारती के लाडले सपूत कवी माधों ने ये साबित कर दिया कि वास्तों में कलम की धार तलवार की धार से तेज होती है और एक सुन्दर रचना लिख दी राष्ट जागरण के उद्देश्य से लिखी गई इस रचना को आपको सुना कर हम स्वयम को गौरवानवित महसूस करते हैं तो प्रस्तुत है मायड भाषा में मायड तुना कर दिया